Hello everyone, myself doctor Magan Lal, assistant professor government Bangur college Didwana. आज की इस वीडियो में हम BSc part third organic chemistry में amino acid, peptide, protein and nucleic acid इनके बारे में पढ़ेंगे। सबसे पहले हम देखते हैं कि इस यूनिट का सिलेबस क्या है। तो सिलेबस में सबसे पहले हम एमिनो एसिड्स के बारे में पढ़ेंगे। हम देखेंगे classification, structure and stereochemistry of amino acids, acid base behaviour, isoelectric point and electrophoresis, and then हम पढ़ेंगे preparation and reaction of alpha amino acid. इसके बाद में हम protein के बारे में पढ़ेंगे। तो protein के बारे में हम देखेंगे structure and nomenclature of peptides and proteins, कि protein की स्ट्रक्चर और nomenclature. Classification of proteins, protein का क्लासिफिकेशन, peptide स्ट्रक्चर डिटर्मिनेशन, कि जो protein में जो peptide बॉन्ड है उसकी स्ट्रक्चर को हम किस प्रकार से डिटरमाइन करेंगे, उसमें जो टेक्निक्स हैं वो है end group analysis, solid phase peptide synthesis और फिर structure of peptide and proteins. Protein की जो प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्सरी स्ट्रक्चर्स वगैरह हैं, लेवल ऑफ protein स्ट्रक्चर, उनके बारे में हम देखेंगे। एंड then हम देखेंगे protein डीनेचुरेशन एंड रीनेचुरेशन। तो ये जो सेकंड पार्ट है वो protein से रिलेटेड है, फर्स्ट पार्ट था हमारा Amino Acid से रिलेटेड। और जो लास्ट पार्ट है इस यूनिट का उसमें हम देखेंगे न्यूक्लिक एसिड। इसमें न्यूक्लिक एसिड का introduction, constitution of nucleic acid की जो न्यूक्लिक अम्ल हैं वो किन चीजों से मिलकर बने होते हैं, राइबोन्यूक्लियोसाइड एंड राइबोन्यूक्लियोटाइड्स, राइबोन्यूक्लियोसाइड्स और राइबोन्यूक्लियोटाइड्स के बारे में। एंड then हम पढ़ेंगे डीएनए की जो डबल हेलिकल स्ट्रक्चर है, जो वाटसन और क्रिक मॉडल भी जिसको हम बोलते हैं, वो देखेंगे हम। <clears throat> तो सबसे पहले हम देखते हैं एक general introduction कि protein और Amino Acid का general introduction हम सबसे पहले देखते हैं। तो जो protein शब्द है वो एक ग्रीक शब्द प्रोटियोज से मिलकर बना हुआ है। प्रोटियोज का मतलब होता है प्रथम, सर्वप्रथम।
ये नाम है वो एक्चुअली सही चूज किया गया है, क्योंकि सारे के सारे जो केमिकल कंपाउंड्स हैं उनमें यदि हम protein की पोजीशन को देखें तो protein की पोजीशन वास्तव में किस रैंक पे आएगी? प्रथम स्थान पे ही आती है, पहली रैंक पे ही आती है। इनमें जो लिविंग ऑर्गेनिज्म में पाई जाने वाले केमिकल कंपाउंड्स में यदि हम देखें तो protein की पोजीशन कौन सी आती है? लगभग पहली रैंक protein की आती है। For they are the substance of life, ये जीवन के मूलभूत अणु हैं। Protein make up a large part of animal body. Animal body का जो अधिकांश पार्ट है, भाग है, वो protein से मिलकर बना होता है। एंड they hold together, जो डिफरेंट अंगों को आपस में होल्ड करना है, बांधने का काम है, वो protein करते हैं। एंड they run it, जैसा कि हमने छोटी क्लासों में पढ़ा है कि हमारे शरीर में जो गति होती है वो मांसपेशियों की सहायता से होती है, और वो भी किससे बनी होती हैं? protein से बनी होती हैं। तो protein है वो they are found in all living cells, सभी जो जीवित कोशिकाएँ हैं उनमें protein पाई जाती है। They are principal material of skin, main जो protein से बने हुए जो हमारी बॉडी के जो पार्ट्स हैं वो क्या हैं? स्किन, जो कि मुख्यतः protein से मिलकर बनी होती है, muscle, tendons, nerves and blood. और फिर जो अधिकतर enzymes, antibodies and many hormones, ये भी किससे मिलकर बने होते हैं? protein से मिलकर बने होते हैं, protein से बने होते हैं। यदि हम protein की पोजीशन को देखें कि अभी हम बात कर रहे थे कि protein की जो रैंक है वो प्रथम है, पहले रैंक पे protein आती है ऑर्गेनिक जो मॉलिक्यूल्स हैं उनमें, तो उनकी जो पोजीशन है उसको केवल हम यहाँ पर कह रहे हैं कि न्यूक्लिक एसिड है वो उसकी पोजीशन को चैलेंज कर सकता है, क्योंकि हम जानते हैं कि जो protein की जो संरचना है या हमारे शरीर में किस प्रकार की protein बनेगी उसको कौन डायरेक्ट करता है? न्यूक्लिक एसिड डायरेक्ट करते हैं कि न्यूक्लिक एसिड में जो जेनेटिक कोड होते हैं उन जेनेटिक कोड के अनुसार ही protein का सिंथेसिस होता है। तो वास्तव में यदि हम देखें तो जो न्यूक्लिक एसिड है, जो डीएनए है, आरएनए है, उनकी पोजीशन protein से भी थोड़ी ऊपर होती है। तो ये था एक जनरल इंट्रोडक्शन कि protein के बारे में हम क्यों पढ़ेंगे, क्योंकि protein है वो एक बहुत ही इम्पोर्टेंट मॉलिक्यूल है जिससे कि सारे के सारे लिविंग ऑर्गेनिज्म का शरीर उनसे मिलकर बना होता है। बहुत सारी शरीर में पाई जाने वाली जैव रासायनिक क्रियाएं हैं जो कि एंजाइम्स के द्वारा, हार्मोन्स के द्वारा संपन्न होती है, उनमें भी protein है वो अपना एक महत्वपूर्ण रोल अदा करती है।
अब हम देखेंगे कि protein क्या है। protein एक्चुअली एक पॉलीमर है, एक हाई पॉलीमर है। और किसका पॉलीमर है? They are polyamide. क्या है? पॉलीएमाइड्स हैं। And the monomer from which they are derived are the alpha amino carboxylic acid. ये हम इनको सिंपली कहें तो हम कहेंगे कि एमिनो अम्ल। protein है वो एमिनो अम्ल का बहुलक होती है, एमिनो अम्ल के पॉलीमर्स होते हैं। यानी बहुत सारे एमिनो अम्ल एक डेफिनेट सीक्वेंस में आपस में जुड़कर एक पॉलीमर चेन का जो निर्माण करते हैं, उस पॉलीमर चेन को ही हम क्या कहते हैं, protein कहते हैं। तो जो अल्फा एमिनो अम्ल है या अल्फा एमिनो कार्बोक्सिलिक एसिड है, उसकी स्ट्रक्चर किस प्रकार की होती है कि एक कार्बन, जैसे ये कार्बन है सी, इस कार्बन पर एक तो जुड़ा हुआ है एमिनो समूह NH2 functional group, और इसी कार्बन पर जुड़ा हुआ है एक कार्बोक्सिलिक एसिड फंक्शनल ग्रुप। तो ये दोनों carboxylic acid functional group C double O H और NH2, ये कहाँ पर जुड़े हुए हैं? इस एक ही कार्बन के ऊपर जुड़े हुए हैं। इस कार्बन के ऊपर ये दोनों समूह जुड़े हुए हैं। तो इन दोनों की जो एमिनो समूह है और कार्बोक्सिलिक समूह है, इनकी पोजीशन है वो क्या है? अल्फा पोजीशन पे ही, अल्फा कार्बन पे ही ये दोनों जुड़े हुए हैं। तो इन एमिनो अम्लों को हम क्या कहेंगे? अल्फा एमिनो कार्बोक्सिलिक एसिड। और हमारे शरीर में पाई जाने वाली जो protein है, या जो हम ये कहें कि सभी लिविंग ऑर्गेनिज्म हैं उनके शरीर में पाई जाने वाली जो protein है वो अल्फा एमिनो कार्बोक्सिलिक एसिड की पॉलीमर होती है, उनकी बहुलक होती है। तो हमें ये ध्यान रखना है कि अल्फा एमिनो कार्बोक्सिलिक एसिड की स्ट्रक्चर किस प्रकार की होती है। सभी अल्फा एमिनो कार्बोक्सिलिक एसिड हैं उनमें ये दो फंक्शनल ग्रुप NH2 और C double O H functional group हैं, वो एक ही कार्बन पर जुड़े हुए रहते हैं। जो सभी Amino Acid में इस एक कार्बन के ऊपर ये हाइड्रोजन है वो भी सब में पाया जाएगा। बस जो अंतर होता है वो इस साइड चेन का अंतर होता है। ये जो आर जो साइड चेन के रूप में जुड़ी होती है, इस आर जो आर साइड चेन है, ये जो हाइड्रोकार्बन चेन है, उसमें अलग-अलग प्रकार की हाइड्रोकार्बन चेन जुड़ी होने के कारण जो अलग-अलग प्रकार के Amino Acid हैं उनमें कुछ अंतर आ जाता है। बाकी ये जो पार्ट है वो सभी Amino Acid में एक जैसा ही होता है, केवल किसका अंतर होता है, इस आर का अंतर होता है।
A single protein molecule contains hundred और even thousands of amino acid. एक सिंगल जो protein का मॉलिक्यूल है उसमें लगभग कितने Amino Acid पाए जाते हैं? 100 से लेकर 1000 तक Amino Acid एक सिंगल protein मॉलिक्यूल में पाए जाते हैं। These unit can be of 20 odd different kinds of amino acid. और ये जो यूनिट हैं, ये जो Amino Acid यूनिट हैं, वो कितने प्रकार के Amino Acid से मिलकर बनी होती हैं? केवल 20 प्रकार के Amino Acid, 20 अलग-अलग प्रकार के Amino Acid. तो जो भी protein है वो सभी के सभी protein है वो 20 प्रकार के Amino Acid से मिलकर बनी होती हैं। The number of different combinations, अब हम देखेंगे कि ये जो प्रोटीन्स हैं वो अलग-अलग प्रकार की किस कैसे होती हैं। तो डिफरेंट कॉम्बिनेशंस, ये जो 20 प्रकार के जो Amino Acid हैं वो अलग-अलग कॉम्बिनेशन में जुड़े होते हैं, डिफरेंट कॉम्बिनेशन में जुड़े होते हैं। That is the number of different protein molecules that are possible. इन 20 प्रकार के Amino Acid के अलग-अलग कॉम्बिनेशन से, उनकी अलग-अलग सीक्वेंस में जुड़ने से ही अलग-अलग प्रकार की protein के मॉलिक्यूल बनते हैं। Is almost infinite. और ये जो नंबर ऑफ protein है कि जो ये 20 प्रकार के Amino Acid हैं वो अलग-अलग सीक्वेंस में जुड़कर कितने प्रकार के protein का सिंथेसिस कर सकते हैं? अनंत, यानी कितनी ही प्रकार की protein का ये केवल 20 Amino Acid सिंथेसिस कर सकते हैं। It is likely that 10 of thousands of different protein are required to make up and run an animal body. किसी एनिमल की बॉडी को बनाने में और उसकी जो सारी की सारी जैव रासायनिक क्रियाएँ हैं उसमें गति है, इन सभी चीजों को संपन्न होने के लिए लगभग 10,000 अलग-अलग प्रकार की protein की आवश्यकता होती है। तो हम हमारे शरीर की बात करें तो लगभग कितने अलग-अलग प्रकार की protein हमारे शरीर में पाई जाती है? लगभग 10,000 प्रकार की protein हमारे शरीर में पाई जाती है। And this set of proteins is not identical with the set required by an animal of a different kinds. और ये जो, अ, बीस हजार, दस हजार प्रकार की जो protein के जो अणु हैं वो सभी अलग-अलग प्रकार के जीवों में अलग-अलग उनकी रिक्वायरमेंट होती है, यानी, अ, हर एक अलग जीव में एक अलग प्रकार की protein पाई जाती है।
तो अब तक हमने क्या देखा है कि protein जो कि एक सबसे इम्पोर्टेंट बायोमोलिक्यूल है, जिससे कि एनिमल का शरीर बना होता है, गति में वही सहायक होता है, वो एक पॉलीमर होती है और amino acid, alpha amino carboxylic acid की वो पॉलीमर होती है। ये जो अल्फा एमिनो कार्बोक्सिलिक एसिड हैं वो लगभग 20 प्रकार के अल्फा एमिनो कार्बोक्सिलिक एसिड होते हैं और ये 20 प्रकार के अल्फा एमिनो कार्बोक्सिलिक एसिड विभिन्न सीक्वेंस में अलग-अलग प्रकार से जुड़कर एक अनंत प्रकार के protein के अणुओं का वो सिंथेसिस कर सकते हैं। और हमने देखा कि लगभग एक जीव के शरीर को चलाने के लिए, एक जीव के लिए लगभग दस हजार अलग-अलग प्रकार के protein के अणुओं की आवश्यकता होती है। तो ये हमारा एक general introduction था protein और Amino Acid के बारे में। आगे डिटेल में हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। इस वीडियो में हम इतने देखेंगे। Thank you.